नमस्कार दोस्तों, बी हेल्दी चैनल के इस नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको addiction force extra strong deodorant के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने जा रहा हूं। दोस्तों, हम Deodorant का इस्तेमाल अपने शरीर में होने वाले पसीने को रोकने के लिए करते हैं और पसीने की वजह से जो बदबू आती है, दुर्गंध आती है, उसको हटाने के लिए इसका यूज़ करते हैं। मार्केट में बहुत सारे ब्रांडेड कंपनियों के Deodorant उपलब्ध है और हम उनमें से अपनी पसंद के फ्रेगनेंस के अनुसार उनका यूज़ करते हैं, लेकिन हम में से बहुत कम लोगों को ही पता होता है कि इसकी बेसिक इन्फॉर्मेशन क्या होती है, Deodorant क्या होते हैं और इनका इस्तेमाल हमें किस तरह से करना चाहिए, क्या ये हमारे स्किन के लिए, हमारे शरीर के लिए सेफ होते हैं या नहीं होते हैं। अगर आप भी किसी तरह के Deodorant का यूज़ करते हैं और आप उसके बारे में जानकारी नहीं रखते हैं तो इस वीडियो को आपको एंड तक ज़रूर देखना चाहिए, जिससे कि आपको Deodorant से रिलेटेड सभी तरह की जानकारियां प्राप्त हो सके। दोस्तों, बी हेल्दी चैनल के ऊपर आपको health care, skin care and beauty care से रिलेटेड वीडियो देखने को मिलते हैं। अगर आप इस चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जो बिल्कुल फ्री होता है। इसके साथ ही अगर आप बेल आइकन को प्रेस कर देते हैं तो जो मेरे नए अपलोडेड वीडियो होंगे भविष्य में, उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और उन वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हुए इस Addiction फोर्स एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग की बेसिक इन्फॉर्मेशन प्राप्त कर लेते हैं। जहां तक इसके बेसिक इन्फॉर्मेशन की बात है तो ये मैनकाइंड फार्मा द्वारा मार्केट में लॉन्च की गई है और ये एक सौ बाईस एम एल के पैक में आती है और इसकी जो एम आर पी होती है दो सौ पचास रुपये की होती है और ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर या जनरल स्टोर या कॉस्मेटिक स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाता है। जहां तक इसके कंपोजिशन की बात है तो इसमें बेसिक इंग्रेडिएंट्स के साथ साथ इसमें पंचानवे परसेंट डीनेचर्ड इथाइल अल्कोहल का इस्तेमाल किया गया है और पाँच परसेंट Perfume का इस्तेमाल किया गया है। इसके अलावा इस Deodorant में इसकी बेसिक इंग्रेडिएंट्स के रूप में अल्युमिनियम के माइक्रो पार्टिकल्स का यूज़ किया गया है। ये जितने भी इंग्रेडिएंट्स इस Deodorant में डाले गए हैं, लगभग इसी तरह के इंग्रेडिएंट्स जो होते हैं मार्केट में जितने भी Deodorant होते हैं उन सभी में पाया जाता है। इसमें जो अल्युमिनियम के माइक्रो पार्टिकल्स होते हैं वो हमारे शरीर से निकलने वाले पसीने को रोकते हैं और जो Perfume और जो अल्कोहल होता है वो उसके वजह से, पसीने की वजह से जो दुर्गंध हमारे शरीर में निकलती है, बैक्टीरिया की वजह से जो बदबू आती है, उसको ये रोकने में मदद करता है। अब आइए हम समझते हैं कि आखिर ये Deodorant हमारे स्किन पे किस तरह से वर्क करता है। जब हम इसका स्प्रे करते हैं हम अपने स्किन पे तो इसमें जो माइक्रो पार्टिकल्स होते हैं अल्युमिनियम के, वो हमारे रोम छिद्रों में समा जाते हैं, उसको ब्लॉक कर देते हैं, जिसके वजह से पसीना निकलना बंद हो जाता है। और जो Perfume और अल्कोहल होता है वो हमारे शरीर में पसीने की वजह से जो बदबू होती है, जो दुर्गंध आती है, उसको रोक देता है। अब आइए बात करते हैं कि Deodorant का इस्तेमाल करना सेफ है या नहीं है। तो ये हमारे यूज़ करने के तरीके के ऊपर डिपेंड करता है। अगर हम इसका इस्तेमाल अपने स्किन पे डायरेक्ट करते हैं तो ये हमारे लिए सेफ नहीं है, क्योंकि ये पसीने को रोक देता है और पसीने के साथ शरीर से टॉक्सिन निकलता है। अगर हमारे शरीर से टॉक्सिन ही नहीं निकलेगा तो हमारे शरीर को नुकसान हो सकता है। Deodorant का इस्तेमाल रोज़ाना नहीं करना चाहिए, हमें जब भी इसकी ज़रूरत हो उसी टाइम हमें इसका इस्तेमाल करना चाहिए और अपने कपड़ों पर इसका इस्तेमाल करना चाहिए, न कि डायरेक्ट स्किन पे।
वैसे आजकल मार्केट में बहुत सारे ऐसे Deodorant आ गए हैं जिसमें किसी भी तरह के अल्कोहल का यूज़ नहीं किया गया है, अल्मोनियम के पार्टिकल्स का यूज़ नहीं किया गया है, जिनका आप सेफली इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप किसी तरह के Deodorant का इस्तेमाल करते हैं और उसकी जानकारी चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आज की दी गई जानकारी आपके लिए जरूर फायदेमंद साबित होगी। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। तो मिलते हैं फिर नए वीडियो में नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।